चेवरी स्वामिनाराइण विद्यार्थिमित्रों स्री स्वामिनाराइण गुरुकुल राजकोट संसान द्वारा आयोजित SGIS Online गुरुकुल मां आप बदाज विद्यार्थिमित्रों नूं हार्दीक स्वागत छे तो आजे आपड़े सेमेस्टर टू नी थमाके दार शर्वात करवा जाई रिया छे त्यारे साइस मां एक थी चा आँठ चेप्टर आपड़े खुब सारी रिते भणी चुकिया इना कंसेप्ट विवसित क्लियर जोया आपड़े के शूशू भिजनान मां सेमेस्टर टू मां आपड़े प्रथम चेप्टर क्या वाजई है अन्य आपड़ा कोर्ष नू चेप्टर नंबर थशे नौ चेनू नाम छे प्राणी ओमा प्रजनन तो धोरण सात मां तमे वनस्पतिओं मां प्रजनन विशे शिखी गया शेमेना जेवज पन थोड़ू अलग थेई जाशे कारण के तिया आतू ये वनस्पतिमा प्रजनन अतू अहिया शे प्राणी ओमा प्राणी ओमा बदू जावी जाशे मनुष्य वाग दिपडो बिला देड़को अब बदाज जे मनुष्य ने बदू छे शेमा विजत वोई शे प्राणी ओमा तो ये प्राणी ओमा प्रजनन एटले शूं तो सोब्रथम आपड़े शब्द समझी लेए प्रजनन एटले शूं ये प्रजनननी क्रिया शा माटे जरूरी छे तो आपने ख्याल चे के धोर्ण सात्मा आपड़े शिखी ग्या शिया स्वसननी क्रिया पाचननी क्रिया परिवहननी क्रिया आप बधी क्रिया आपड़ा शरीन माटे जेटली जरूरी छे तेवीज रिते प्रजनननी क्रिया पन आपड़ा माटे एटली जरूरी छे प्राणी ओमा जेवी रि स्वस्वन पाच्चवन परिवहन आ क्रिया जोग थती होई तोज मनुषिय छे टकी शके छे प्राणिव छे पोतानु जीवन टकावी शके तेवीज रिते प्रजननी क्रिया पन एटलीज प्राणिव मा आवश्यक छे शा माटे आवश्यक तोके प्रजनन एटले शूँ एट समझेली ये तो पोताना जेवाज नवा बाळ सजी उन्नु निर्मान करवानी क्रिया एटले प्रजनन तो आपने ख्याल छे के दर्रोज घणा लोको म्रूतियू पामे छे आने घणा लोको एनी साथे साथे ज़न עपण छे तो यहना थी थाई शेश्यशनू तोके आख़ु चक्र जडवई रहे छे जे मानव जाती छे मानव जाती ने लेने जापड़े करिया तो मानव जाती मा जेटला लोको दिवसे ने दिवसे मृत्यू पामे छे तेवीज रिते साथे साथे नव बाल सजीव उत्पन पन थाई छे तो ए नव बाल सजीव उत्पन थाई छे एक माटेक्ष ए कई क्रिया कर बाठी, यह नवा बाल सजिवनू निर्मान, नवो बाल सजिव उत्पन थेऻ शक्या छे। फ्रजनन शाक जरूरी शेह, तो आपने प्रश्ण पुछाए क्ये प्रजनन एटले श् Shot तो एना जवाब मा लखी शक्किये के पोताना जवाज नवा बाल सजीवनु निर्मान करवानी क्रिया एटले प्रजनन पोताना जवाज जे सजीव छे एना जेवाज नवा बाल सजीव उत्पन करी शक्या छे अवे प्रजनन शा माटे जरूरी छे एनना माटे आपड़े चर्चा करिए प्रजनन शा माटे जरूरी छे तो प्रजनन शा माटे जरूरी छे तो एनना माटे पेलो टोपिक आपड़े कई शक्ये के पोताना जेवोज नवो बाल सजीव उत्पन करवा माटे पोताना जेवोज नवो बाल सजीव ना निर्मान हेतु त्यार वाद पड़ेवु कैई शक्किये के छेत जातीना जे सभ्यो छे अपनुझ कुटुम लई ले है कि आपडा कुटुम मा मोटी उमर्ना पण सभ्यो हो एन्ने लानि उमर्ना पण सभ्यो तो मोटी उमर्ना जे सभ्यो छे उमोmittel समयसर थाशे है सततने सतत आगल वदारवां माटे प्रजननी क्रिया जरुरी बन्षे. लेके घरना सभ्योनी संख्या मां जेते जातीना सभ्यो जे छे यहीं संख्या मां वदारो करवा माटे प्रजनन जरूरी छे जेते जातीना सभ्योनी संख्या मां वदारो करवा माटे आयक भी जू रिजन छे के पोतानों जे परिवार छे ए नाशनों मामे एनी पेड़ी जे छे ए नाशनों पामे एना माटे पन मनुष्य छे प्राणी छे ये प्रजनन करता होए छे त्यार पचिनों आपड़े के वाज जे तो के सजियों मा पेड़ी दर पेड़ी निरन तरता बनावी राखवा माटे ये पोतानों परिवार आगल ने आगल वदारवा माटे अने जाती ओनू सातत्य टकावी राखवा माटे एक जाती आपड़े लई लिए तो के मनुष्य ज पोतानू सातत्य धर्ती उपर टकावी राखवा माटे प्रजननी क्रिया करतो होई छे जो आपणे उविचारिये के मनुष्य छे प्रजननी क्रिया करे ने यहले के पोताना जेवा नवा बाल सजीवनू निर्मान करे ज नहीं एक क्रिया कर शे ने यहले नवा बाल सजीवनू निर्मान थाशे नई तो अपने वुचार ये के एक क्रिया आये करतो नथी तो शूँ थाशे एक समय ये वो आउशे के मनुष्य जाती छे ए नाश पाम शे अले के लुप्त थाई जाशे जे आपड़े आगलना चेप्टरों मा भनी गया लुप्त जाती ओ जे प्राणियों म भनी गया एवी जरीते मनुष्य मा पण जो मनुष्य अत्वा तो प्राणियों प्रजनन करशे नई तो शूँ थाशे तो के ए लुप्त थाई जाशे ए टकी शक्षे नई तो आवा कारणों सो प्राणियों छे प्रजनन करता होई तो वनस्पति मा तमे प्रजननना प्रका ब्रकार हो छे के दरेक प्राणीं छे अलग अलग रिते प्रजनन करवा माटे सक्षम होई छे एना माटे ना बे प्रकार छे। अने बीजु छे अ लिंगी प्रजिनन तो प्राणियों छे बे प्रकारे प्रजिनन करवा माटे सक्षम होई छे एक तो लिंगी प्रजिनन अने अमुक प्राणियों मा अ लिंगी प्रजिनन थतू होई छे मनुष्य मा अमा थी लिंगी प्रजिनन थतू होई छे मनुष्या छे लिंगी प्रजिनन करवा माटे सक्षम होई छे त्यार बाद आगल वधिये तो आपने कोष्टक टेक्स्ट्बुक मा आपेलो छे कि कई प प्राणी छे अन्ने बच्चा ने शूंके वा मावे छे दरेक माटे एना बच्चा माटे सब्द के वोई छे अलग अलग आपडे नवा बाल सजी उन्नु निर्मान करिया छे तो ये बच्चु छे एन्ने आपडे दरेक प्राणी ओ माटे एना बच्चा ने शूंके वा मावे तो आपने आगलना धोन्णों मां शिखीज गिया शिया प्रणतो यहां आपने माहीती आवेली छे तो आपने जोयली एक वार एमा प्यलू छे मनुष्य तो मनुष्यना बालक ने आपने मोटा भागे केता हो ये शिशू शुआ के ये ताव ये शिषू त्यार बाद लेले ये बिलाडी तो बिलाडीना बच्चाने आपड़ अगल शिखिन आवियाद छी कि बिलाडीना बच्चाने शुआ के वाई तो के मिंद्रू दरेक प्राणीना बालक माटेनू नाम के उएछे अलग अलग वय शेए पच्छी जियने शूं के वाम आउत होई शे मनुष्य बिलाडीनु बच्चु मिंदलु होई तो है मोटु थेज़े पच्छी एने शूं के वात वह शे बिलाडी पने यह जयारे जन्मे अचे जन्म लेचे त्यारे एन नाम काईक अलग अलग रिते आपड़े केता हो ये गल्लूडियू, त्यार बाद लेले ये पतंगियू, तो पतंगियनु जे बच्चु अशे, ए शे माथी उत्पन थाई शे, खणा बदा मी त्यारूने मित्रोंने ख्याल अशे के ए एल माथी, एल माथी पतंगियू छे जन्मले तुए शे, तो एल छे एल माथी फेले था, इने तो पतंग्यान या बच्चा ने के वहाशे ए और िछे प्यूपख, थियार बाद लेली ये शे, मर्गी, तो मर्गीनों जे बच्चु ऐई शे, मर्गीना बच्चा ने, मर्गीनों बच्चु ज गेवां मावे जे, एल आपड़ा कही रीत हो लग जोएलो जूए एना बच्चा ने पन जोएलू होई परंतु एना बच्चा ने કેવા માશું આવે છે એ ખ્યાલ હોતો નોથી તો આ દેડકાન બચ્ચા ને કેવાઈ છે ટેડ પોલ નો બાળ સજીં જણમ લેતું હોઈ છે ત્યારે એનું નામ શું હોં હોઈ છે અને એ દેખાતા કેવા હોઈ છે નવા બાળ સજીવનું નિરમાણ કરવાની ક્રીયા જેને કેવાશે પ્રજનન પ્રજનન શા માટે જરૂરી છે તો કે પોતાના જેવોજ નવો બાળ સજીવ નિર્માણ કરવા માટે પોતાની જાતી છે એના સભ્યોની વદારો કરવા માટે ફોતાની જાતી ની સાત્ત્યાટા ટકાવી રાખવા માટે લેકે મનુશ્ય જાતી છે તેનો ન છે ગઈ છે પ્રજનન પરંતુ બે પ્રકારે થાય છે યમાની પેલેક્રી આપટે સમજીએ લેંગી પ્રજનન કયા પ્રકારે થાય છે અને કયા કયા સજીઓઓમાં કયા કયા પ્રાણીઓમાં લેંગી પ્રજનન જોવા મળે છે અને લે પ્રજનનું અર્થ શું છે તો કે એવા પ્રકારનું પ્રજનન સમજીલે એ ખાસબ્દ એવા પ્રકારનું પ્રજનન માદા જન્યું અનું જોડાન થતું હોઈ જે પ્રજનન દરિમ્યાન નર અને માદા પ્રજનું અનું જોડાન થઈ અને નીરમાન થતું હોઈ તેવા પ્રકારના પ્રજનનને લેંગી પ્રજનન કેવા માવે છે અને એક શબ્દા એવો જન્યુ કરતું હોઈ છે પ્રાનીઓમાન નર તેમજ માદા જન્યુઓ બનાવે છે પ્રાનિઓમાના આપણે ટોપીક લખોઈ કે આ પ્રજનન કોશો જોડાઈ ને યુગમનજ બનાવે છે પ્રજનન કોશો જોડાઈ ને શોં બનાવે છે યુગમનજ અલેકે એ વીકાસ પામી નવા બાળ સજીવનું નીરમાણ કરે જે તો લીંગી પ્રજનની થીયરી જે છે આપણે ખ્યાલાવી જે છે એમાં લીંગી પ્રજનં થતુ ઓઈ છે આપણે ખ્યાલાજ છે કે નર અને માદા જે છે એક બિજા સાથે જોડા પ્રજનં થતુ ઓશે તેને લીંગી પ્રજનં કે છે છે માં નર અને માદા બંને ની હાજરી હોવી જરૂરી છે છે લીંગી પ્રજનં માં હે લીંગી પ્રજનં જે છે એ લીંગી પ્રજનં થવા માટે એના અંગો પણ છે જે વીરી તે આપડે થોરણ સાત માં શીખી ગ્યા પાચક અંગો પાચનની જે ક્રીયા હતીએ ના માટે ઘણા બદા અંગો જે જે નું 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 નીર્માણ કરે છે તો એજે પ્રજનન કોશો ઉતપણ થવા માટે એજે ક્રીયા છે પ્રજનની ક્ર એક કર્વા માટે કાએક આપણા શરીર્માં અંગો પણ હોઈ છે એ અંગો વિશે આપણે આગળના વિડ્યાજ માં બંશુ અત્યાર એટલુ કલીએર કરવાનું છે કે પ્રજના એટલે શું પ્રજનના કેટલા પ્રકાર તો કે બે પ્રકારે પ્રજના થતુ હોઈ છે એક્તો લેંગી પ્રજના અને બિજુ ઓ લેંગી પ્રજના એમાનું લેંગી પ્રજનને લેશું તો કે એવા પ્રકારનું પ્રજના કે જેમાં નર અને માદા જણ્યવનું જોડાન થતુ હોય પ્રાનીઓમાન નર અને માદા બંને શું કરેછે પ્રજનાન કોશો ઉત્પણ કરેછે આ પ્રજનાન કોશો જોડાઈને યુગમનજ બનાવે છે અને યુગમનજ વિકાસ્પામી ને બાળ સજીવ ઉતપણ કરેછે બાળ સજીવનું નું કરેછે આખી કરીયા આપણે જે મનુશ્યમાં થતી કરીયા છે એ આપણે ડીટેલ માં સમજવાની જીશે પરંતુ આજે અત્યારે જે શ્બદ્વાવી જે આપણે કરીયાર થઈ ગીયા છોઈએ તો અત્યારે આપણે યાં સુધી રાખીએ બદાને ત્યાં સુધી મારા જે સ્વામી નારે